एपिसोड स्टार्ट होती है और हम देखते हैं Luo Feng की fighter jet extreme martial hall के पास जाती है। दूसरी तरफ मास्टर होंग मेडिटेट कर रहे थे, तभी वहाँ Luo Feng आता है और कहता है, मास्टर होंग मैं मुयाजिन क्रिस्टल को एक्सचेंज करके कुछ ट्रेजर लेना चाहता हूँ, क्योंकि मास्टर होंग ने पहले ही कहा था कि कोई भी वॉरियर मुयाजिन क्रिस्टल से ट्रेजर को एक्सचेंज कर सकता है। और मजे की बात, Luo Feng के पास सबसे ज्यादा क्रिस्टल है और इस एक्सचेंज के लिए मास्टर होंग भी एग्री हो जाते हैं। तो Luo Feng मास्टर होंग के सामने बैठता है और उसके सामने कई सारे ट्रेजर की लिस्ट आ जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं बबाता उन ट्रेजर लिस्ट को देखते हुए कहती है, इस लिस्ट में तो एक भी स्पेसक्राफ्ट की मलबे नहीं है। दरअसल वो और Luo Feng स्पेसक्राफ्ट के मलबे को इसलिए ढूंढ रहे थे क्योंकि बबाता उन डैमेज स्पेसक्राफ्ट के मलबे से एक स्मॉल स्पेसक्राफ्ट बनाना चाहती थी। इधर Luo Feng उस लिस्ट को स्क्रॉल करके देख रहा था, तभी बबाता एक लिस्ट पे नोटिस करती है और वो ट्रेजर ग्रेविटी चैम्बर होता है जिसको हासिल करने के लिए 84.5 स्टार चाहिए। फिर वो Luo Feng को बताती है, Luo Feng इस कैटलॉग के बॉटम में देखो एक ग्रेविटी चैम्बर है। Luo Feng कहता है, ये ट्रेनिंग कैंप सभी इलाइट के लिए नहीं है, तो क्या इसका मतलब इस एंशिएंट सिविलाइजेशन में सिर्फ एक ही ग्रेविटी चैम्बर है और अगर Luo Feng इसे खरीद लेता है तो उसकी कल्टीवेशन स्पीड 120 टाइम्स ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी। फिर वो मास्टर होंग से कहता है, मुझे ये ग्रेविटी चैम्बर चाहिए। ये सुनकर मास्टर होंग मुस्कुराते हैं। तभी Luo Feng दो और ट्रेजर की डिमांड करता है। वो कहता है, मुझे thousand year old black root चाहिए और ड्रैगन ब्लड के दो पार्ट चाहिए, साथ ही सेवन ट्रीज और प्लांट की स्पिरिट चाहिए। ये सब सुनकर बबाता परेशान हो रही थी। इधर मास्टर होंग कहते हैं, ठीक है तो टोटल तुम्हारे 110 स्टार हो गए, जिसका मतलब है 5.5 मुयाजिन क्रिस्टल। मास्टर होंग कहते हैं, 0.5 माइनस कर दो क्योंकि तुमने पहले ही 0.5 क्रिस्टल मेरे पास जमा किया था, तो Luo Feng को इन ट्रेजर को लेने के लिए टोटल 5 क्रिस्टल देना होगा। ये सब सुनकर बबाता बिल्कुल भी खुश नहीं थी। आगे हम देखते हैं Luo Feng मास्टर होंग के केबिन से बाहर आता है, मतलब कि Luo Feng उन सभी ट्रेजर को ले लिया है। आगे हम देखते हैं एक लेडी खड़ी होती है, तभी उसका गार्ड उसे बताता है कि Luo Feng बाहर आ गया है। वो लेडी उसे इशारे से जाने कहती है और वो Luo Feng से मिलने आगे बढ़ती है और कहती है, मैं ईसा डोरना HR alliance के स्पीकर हूँ। सीन शिफ्ट होती है और हम देखते हैं Luo Feng ईसा डोरना से बात करने बैठा है। ईसा डोरना कहती है, इंस्पेक्टर Luo Feng क्या हम मुद्दे पे बात करें? फिर वो कहती है, आपने कुछ देर पहले ही मास्टर होंग के साथ ट्रेड किया, तो क्या आपके पास अभी भी मुयाजिन क्रिस्टल है? और ये लेडी मुयाजिन क्रिस्टल से डील करने ही यहाँ आई है। फिर वो कहती है, HR alliance market price से तीन गुना ज्यादा प्राइस देने के लिए तैयार है। दूसरी तरफ बबाता ये सुनकर हैरान होती है और कहती है, इस प्राइस के हंड्रेड टाइम्स ज्यादा की प्राइस भी क्रिस्टल की एक्चुअल वैल्यू के इक्वल नहीं है। इधर Luo Feng मन ही मन सोचता है, एक क्रिस्टल किसी भी वॉरियर के एट या नाइन रैंक को इंक्रीज कर सकता है और वो बहुत ही कम समय में स्टार लेवल के वॉरियर बन सकता है। साथ ही HR alliance के पास बहुत ही ज्यादा वेल्थ है, वो लोग इस क्रिस्टल के अवेयरनेस पे फोकस नहीं करते हैं। इधर बबाता कहती है, मुयाजिन क्रिस्टल का यूज करके हम एक मार्शल आर्टिस्ट को स्टार लेवल के वॉरियर बना सकते हैं, लेकिन इससे हमारा कोई भी फायदा नहीं होगा। फिर वो कहती है, Luo Feng उनसे पूछो क्या उनके पास कोई स्पेसशिप का रीकेज है। इधर Luo Feng अपने मेंटल पावर का यूज करके कॉफी को मिक्स करता है। ये देखकर इसाडोरना के गार्ड भी हैरान होते हैं। Luo Feng इसाडोरना से कहता है, आपको भी पता होगा कि स्टार वॉरियर होने के नाते हमें मनी में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है, बल्कि मुझे तो किसी और ही चीज में इंटरेस्ट है, जैसा कि एंशिएंट सिविलाइजेशन का कोई र्यून या फिर कोई स्पेसक्राफ्ट। इसाडोना कहती है, इंस्पेक्टर Luo Feng आपने तो काफी जल्दी डील कर ली, आपके लिस्ट की आइटम तीन दिन में तैयार हो जाएगी। सीन शिफ्ट होती है और हम देखते हैं Luo Feng अपने फाइटर जेट से घर आता है। उसके मॉम डैड और उसका भाई फाइटर जेट को लैंड होते हुए देख रहे थे। आगे हम देखते हैं Luo Feng अपने फैमिली को कुछ खाने देता है। फिर वो बबाता से अपने फैमिली के फिजिकल फिटनेस को टेस्ट करने कहता है। बबाता उसके मॉम डैड के फिजिकल फिटनेस को स्कैन करती है और बताती है लुओ होंगुआ थर्ड लेवल ऑर्डर पे है और उसकी मॉम गोंग जिनलैंड सेकेंड ऑर्डर पे है और उसका भाई हुआ थर्ड लेवल पे है। ये सुनकर हुआ कहता है, अचानक ही वो और उसके पेरेंट मार्शल आर्टिस्ट बन गए। उसकी मॉम कहती है, Luo Feng तुमने अभी हमें क्या खाने दिया? Luo Feng बताता है, ये कुछ अनयूजुअल सप्लीमेंट्स है, लेकिन असल में वो thousand year old black root है। फिर वो अपने डैड को पैर पे खड़े होने को कहता है। फिर उसके डैड धीरे धीरे अपने दोनों पैर पे खड़े होते हैं और अब तो वो बिल्कुल ही सही हो गए थे, यहाँ तक कि वो बैक फ्लिप भी कर पा रहे थे और अब तो वो किसी मार्शल आर्टिस्ट से कम नहीं है। ये उन सब के लिए काफी हैप्पी मोमेंट था। फिर Luo Feng अपने मॉम डैड से कहता है, मैं आप सबको एक जगह ले जाऊंगा। फिर सीन शिफ्ट होती है और हम देखते हैं Luo Feng अपने पेरेंट्स को फाइटर जेट से कहीं ले जा रहा था। फिर Luo Feng बताता है कि उसकी आंट अभी भी जिंदा है। ये सुनकर उसके डैड शॉक हो जाते हैं कि उसके सिस्टर इन लॉ अभी भी जिंदा है। Luo Feng बताता है, आंट होंकिन कायोटो बेस सिटी में रहती है और मैं पहले आपके लेग को हील करना चाहता था ताकि आप भी आंट से मिल सको। इधर बबाता कहती है, Luo Feng तुम बस अपने रिलेटिव को ढूंढने के लिए इतने बड़े डील करने की क्या जरूरत थी, तुम्हें मास्टर के इनहेरिटेंस को एक्सेप्ट करना है, लेकिन तुम हर पल ह्यूमन पे ही फोकस करते हो, ऐसे तुम्हारी लाइफ की हर सेकेंड काफी बड़ा गैप क्रिएट करेगी। Luo Feng कहता है, ये मेरे पेरेंट्स की विश है कि मैं स्ट्रॉन्ग होकर अपने फैमिली को प्रोटेक्ट करूं। फिर वो कहता है, घोड़े के आगे गाड़ी रखने से उसके स्ट्रॉन्गेस्ट होने का बिल्कुल ही मीनिंगलेस है। फिर वो अपने फैमिली से गले मिलता है। इधर बबाता बिल्कुल ही स्पीचलेस हो जाती है। तभी Luo Feng का फ्रेंड उसे कॉल करता है और कहता है, क्या सच में तुम अपने अंकल और आंट को लेने कायोटो बेस सिटी जा रहे हो? Luo Feng कहता है, हाँ, लेकिन क्यों, क्या हुआ? उसका फ्रेंड बताता है, होंकिन ग्रैंड मदर को हार्ट अटैक हुआ था और वो अभी हॉस्पिटल में एडमिट है। ये सुनकर वो सभी परेशान होते हैं। सीन शिफ्ट होती है और हम देखते हैं जिनमुन कैस्टल हॉस्पिटल, जहां होंकिंग एडमिट होती है और उसकी ग्रैंड डॉटर उसकी केयर कर रही थी। तभी Luo Feng डोरबेल बजाता है और कहता है, क्या होंकिन ग्रैंड मदर इसी वार्ड में है? उसकी ग्रैंड डॉटर दरवाजा खोलकर Luo Feng को देखती है।
Luo Feng के डैड कहते हैं, आंटी क्या आपने मुझे पहचाना? ग्रैंड मदर उनको काफी गौर से देखती है और आखिरकार वो उसे पहचान लेती है। वो कहती है, तुम काफी बड़े हो गए हो और तुम बिल्कुल अपने डैड जैसे हो। और वो सभी काफी इमोशनल हो जाते हैं। फिर वो अपने ग्रैंड डॉटर से कहती है, योंगकिन ये तुम्हारे अंकल हैं, होंग गुआ। फिर वो बताती है, ये मेरे ग्रैंड डॉटर योंगकिन है। फिर वो अंकल को रिस्पेक्ट देती है। फिर Luo Feng के डैड Luo Feng और हुआ को अपने पास बुलाते हैं। तभी वहाँ एक पर्सन अपने गार्ड के साथ आता है और आते हुए कहता है, तो हमारे पास गेस्ट भी हैं, इन सबको हमारे वेडिंग इनविटेशन लिस्ट में ऐड कर लेना। तभी योंगकिन कहती है, वैंग जिंगेन आगे मत बढ़ना, ग्रैंड मदर पहले ही तुम्हारे गुस्से की वजह से काफी बीमार है, तो आखिर अब तुम क्या चाहते हो? Luo Feng को याद आता है वैंग जिंगेन पिछली बार वैंग जिंगपिंग को बुलाया था, जो कि कायोटो में वैंग फैमिली के एयर हैं। ऐसा लगता है कि ये दोनों आपस में भाई हैं। दूसरी तरफ वैंग कहता है, मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तो बस तुमसे मैरी करना चाहता हूँ। फिर वो योंगकिन के साथ बदतमीजी करने लगता है। योंगकिन कहती है, मैं तुम्हारे जैसे बदतमीज से शादी नहीं कर सकती, और वो उसे पीछे धक्का देती है। फिर वो नाइफ उठाकर कहती है, आगे बढ़ने की हिम्मत मत करना वरना मैं तुम्हें मार डालूंगी। लेकिन फिर भी वो आगे बढ़कर उसे छेड़ने लगता है। फिर वो कहता है, जहाँ तक मैं जानता हूँ तुम्हारे फैमिली की बिजनेस किसी अननोन कॉन्सोर्टियम के द्वारा हड़पी जा रही है और दो दिन पहले तुम्हारे कॉलेज मेंटर की कार एक्सीडेंट में डेथ हो गई और तुम्हारे ग्रैंड मदर की हार्ट की कंडीशन भी काफी नाजुक है और जो सर्जन इनका इलाज करने वाला था दो दिन पहले ही उनका रिस्ट टूट गया। अब Luo Feng क्लैपिंग करते हुए आगे बढ़ता है। वैंग पूछता है, तुम कौन हो? Luo Feng बताता है, मैं योंगकिन का कजन हूँ और आज ही मैं जियांगनान बेस सिटी से वापस आया हूँ।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.